हेलो एवरीवन, आप सभी का maths with jay singh में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं permutation के बारे में, ठीक है ना। तो आज हम permutation के बारे में डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि permutation होते क्या है, ठीक है ना। permutation का हिंदी में मतलब क्या होता है, permutation, ठीक है ना। permutation का हिंदी में मतलब क्या होता है, ये रहा permutation और हिंदी में इसको बोलते हैं क्रमचय, ठीक है ना। आपको इंग्लिश से नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन हिंदी से ऐसे देख के समझ में आ रहा है कि permutation मतलब क्रमचय। क्रमचय का मतलब क्या होता है, क्रम से चयन, ठीक है ना। ठीक है, जिसमें क्रम का, ऑर्डर का ध्यान रखा जाता है उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, उसके उसमें क्या बोलते हैं, permutation बोलते हैं, क्रम से क्रमचय बोलते हैं, ठीक है ना। तो चलो हम बात करते हैं कि क्रमचय को कैसे और आसानी से समझ सकते हैं। permutation का एक और मीनिंग होती है क्या, अरेंजमेंट, ठीक है। permutation की एक और मीनिंग क्या होती है, अरेंजमेंट, मतलब अरेंज करना। हम यहाँ पर permutation को अरेंज करना समझेंगे। जैसे मैं बोला कि ये एक तीन बॉक्स है, ठीक है ना, ए बी सी तीन बॉक्स है, तो ये ए बी सी को हम किस कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। देखो अरेंज कर सकते हैं मैं बोल रहा हूँ, तो अरेंज करने का मतलब ये होता है कि अगर ऑर्डर बदल देंगे तो हमारा एक नया अरेंजमेंट बन जाएगा। जैसे मैं बोलूँ कि ए बी सी ये एक अरेंजमेंट है क्या, तो हाँ दिख रहा है, ठीक है ना। तीनों को लेके अरेंजमेंट करना है तो ठीक है ना। ये भी अरेंजमेंट हो सकता था ए सी बी, कॉमन मैं नहीं लगा रहा हूँ, समझते रहना। ये भी एक अरेंजमेंट हो सकता था। देखो अरेंज हो रहा है दूसरे तरीके से, मैंने क्या किया है कि केवल ऑर्डर बदल दिया, ठीक है ना। अगर ऑर्डर बदलने से अगर हमारा आंसर आ रहा है, मतलब एक टर्म हमें और नया मिल जा रहा है, तो ये क्या होगा, permutation होगा। अगर ऑर्डर बदलने पर हमें कुछ नया नहीं पता चल रहा है तो उसे बोलते हैं सिलेक्शन, ठीक है ना। मैं सिलेक्शन मतलब कॉम्बिनेशन बाद में समझा दूंगा उसका भी। अभी फ़िलहाल एक जैसे ये टर्म समझते रहना कि अगर हमें ऑर्डर बदलने पर कुछ हमें नया अरेंजमेंट दिख रहा है तो उसे हम permutation ही बोलेंगे, ठीक है ना। दूसरी बात कि यहाँ पर इसको ऐसे भी अरेंज किया जा सकता है, पहले ए हो गया ना, अभी बी को पहले रखेंगे तो क्या होगा, ए सी, और बी को पहले रखते तो क्या हो सकता था, सी ए, ये भी हो सकता था, ठीक है। अभी पांचवा अरेंजमेंट देखो, अगर सी को पहले रखें तो ए बी हो सकता था, सी को पहले रखें तो बी ए हो सकता था, ठीक है ना। तो ये छह तरीके से अरेंजमेंट टोटल बन रहे हैं, ठीक है। तो इन्हीं तरह की व्यवस्थाओं को पढ़ने के लिए हमें बनाया गया था permutation, ठीक है ना, जिसमें permutation में हम क्या करेंगे, बहुत ही जल्दी जल्दी हम आंसर हम इसमें फाइंड करते हैं, ठीक है ना। उसी के लिए जो शॉर्टकट बताया गया उसी को permutation का हम फॉर्मूला देते हैं। permutation का फॉर्मूला क्या होता है, एन व, एन वस्तुओं में से, एन आर्टिकल में से अगर हमें आर को सेलेक्ट करना है, ठीक है ना, तो यहाँ पर N P for permutation R, ठीक है ना, एन में से आर को लेकर के हमें अरेंजमेंट करना है, सिलेक्शन नहीं करना है। एन में से आर को लेकर के अगर हमें अरेंजमेंट बनाना है तो कुल कितने तरीके से अरेंजमेंट हो सकते हैं, एन पी आर, ठीक है ना। इसका आप फॉर्मूला देख सकते हो, इसका फॉर्मूला होता है फैक्टोरियल एन, इसको फैक्टोरियल बोलते हैं, upon factorial N minus R, ठीक है। ये क्या होता है, factorial N upon factorial N minus R, ये एन पी आर का फॉर्मूला है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Product of first N natural number, positive natural number, प्रथम एन धनात्मक प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल जो होता है वही फैक्टोरियल होता है। और फैक्टोरियल को डिनोट कैसे करते हैं, फैक्टोरियल को डिनोट कैसे करते हैं हम, ठीक है, फैक्टोरियल को हम डिनोट कैसे करते हैं, ऐसे, ठीक है ना, एक्सक्लेमेशन विस्मयादि बोधक का जो चिन्ह होता है वैसे फैक्टोरियल को डिनोट करते हैं। कुछ लोग ऐसे भी फैक्टोरियल का डिनोटेशन करते हैं, ठीक है ना, ऐसे भी डिनोट किया जाता है फैक्टोरियल को, ठीक है। चलो आगे की बात करते हैं कि फैक्टोरियल का अगर हमें डिफाइन करना हो तो एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल कैसे लिखा जाता है, एन फैक्टोरियल हमें अगर लिखना होगा तो ऐसे लिखेंगे, चलो देख लेते हैं, इसको स्मॉल एन भी कर लेते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि कैपिटल एन हो। स्मॉल एन से अगर लिखेंगे तो फैक्टोरियल एन क्या होता है, एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल क्या होता है, एन, एन माइनस वन, उससे एक कम, उससे एक कम, ऐसे घटते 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 कहाँ तक लिखेंगे, थ्री टू वन तक, ठीक है। जैसे हमें आठ फैक्टोरियल की वैल्यू अगर लिखने के लिए बोला जाए तो आठ फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी, आठ, उससे एक कम, उससे एक कम, उससे एक कम, ठीक है ना, उससे एक कम, उससे एक कम, ऐसे घटते घटते कहाँ तक जाएंगे, वन तक जाएंगे। अगर देखो आठ फैक्टोरियल की बात करें, अगर डेफिनेशन से इसे मिलाया जाए तो एक से लेकर आठ तक first N positive, first eight positive number का जो नेचुरल नंबर है उसका मल्टीपल हो रहा है, प्रोडक्ट हो रहा है यहाँ पर, ठीक है ना, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसे ही फैक्टोरियल बोला जाता है। जैसे हम बात करें कि फैक्टोरियल सात की वैल्यू क्या होगी, फैक्टोरियल सात की वैल्यू होगी सात छः पाँच चार तीन दो एक, ठीक है ना। ये basic बातें आप सभी जानते होगे, नहीं जानते हो तो देख लो। और इसका एक और देख लो तरीका, जैसे छः फैक्टोरियल लिखना है ना, तो छः फैक्टोरियल का मतलब क्या होगा, एक से लेके छः तक गुणा, ठीक है। तो यहाँ तक इसको हम क्या बोल सकते हैं, छः फैक्टोरियल। तो हम सात, ठीक है, तो हम इसको छः फैक्टोरियल बोल सकते हैं। एक बात बताना कि पाँच फैक्टोरियल क्या होगा, तो आप बोलोगे कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, एक से लेकर पाँच तक का गुणा जो होता है पाँच फैक्टोरियल होता है। और ये क्या है, छः फैक्टोरियल, ये क्या है, पाँच फैक्टोरियल, ठीक है ना। तो हम छः फैक्टोरियल को छः गुणे पाँच फैक्टोरियल लिख सकते हैं, ठीक है ना। छः फैक्टोरियल में क्या होगा, छः, और इसका मतलब है पाँच चार तीन दो एक, ठीक है ना। तो छः फैक्टोरियल को ऐसे लिख सकते हैं। मेरे सीधे सीधे कहने का मतलब है कि नौ फैक्टोरियल का मतलब होगा नौ आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक। तो इसके कहने, मेरे कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि फैक्टोरियल को जब भी हम एक्सपेंड करेंगे, खोलेंगे, ओपन करेंगे, तो हम जहाँ चाहें वहाँ रुक सकते हैं, लेकिन फैक्टोरियल लगा करके। और आगे बढ़ना है हमें तो ये सात पे रुकना है, तो सात फैक्टोरियल लगा के रुक जाएंगे। मान लो कि हमें पाँच पे रुकना है तो छः लिखेंगे, पाँच लिखेंगे और पाँच फैक्टोरियल पे रुक जाएंगे। तो फैक्टोरियल का एक्सपेंड ऐसे होता है, ठीक है ना। उसके बाद देख लेते हैं, जैसे हमने बताया कि जो एन पी आर होता है, ठीक है ना, तो मान लो कि एन की वैल्यू आपको दिया है सात, ठीक है ना, और आपको सात में से दो को लेकर के हमें कोई कॉम्बिनेशन बनाना है, सॉरी permutation करना है, अरेंजमेंट करना है, कुल कितने ढंग से इसको अरेंज किया जा सकता है। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, N P R. N P R का मतलब क्या होगा, सेवन पी टू। इसको कैसे लिखेंगे, फैक्टोरियल सेवन ऊपर, ठीक है ना, और नीचे क्या लिखेंगे, सात में से दो घटा के पाँच फैक्टोरियल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो उसके बाद इसमें आगे देखते हैं, इसमें और आगे देखते हैं। देखना पहले मैं बेसिकली बता रहा हूँ, उसके बाद मैं इसको शॉर्टकट भी बता दूँगा कैसे आराम से करेंगे, ठीक है। तो सात फैक्टोरियल को हम ऊपर वाले को क्या लिखेंगे, सात छः और पाँच फैक्टोरियल पे रुकना चाहते हैं तो रुक सकते हैं। नीचे भी पाँच फैक्टोरियल लिखा हुआ, ये दोनों कट गया, सात छः का बयालीस होगा, ठीक है। इसे शॉर्ट में अगर हमें सॉल्व करना हो तो देखना यहाँ पर सात और दो लिखा हुआ है ना, यानी कि सेवन पी टू लिखा हुआ है, तो सात को हम दो बार एक्सपेंड करेंगे, सात और छः, यही आंसर हम लिखेंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर होगी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। जैसे हम हमें लिखा है एट पी थ्री, तो हम क्या करेंगे कि एट को तीन बार एक्सपेंड करेंगे, ओपन कर देंगे, ठीक है ना।
छप्पन गुणे छः मतलब तीन सौ छत्तीस, ये कितना आएगा? तीन सौ छत्तीस आएगा, ठीक है ना। तो ऐसे हम कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, एक बात और देखना कि जैसे हमें एन पी एन का मतलब जितना गिवन है सबको लेकर के अरेंजमेंट बनाना है तो कितने तरीके से अरेंजमेंट बनाए जा सकते हैं। एक बात और देखना, फैक्टोरियल एन होता है फॉर्मूले में और होता है फैक्टोरियल एन माइनस एन, तो फैक्टोरियल एन माइनस एन, ठीक है ना, ये होगा। तो ऊपर तो एन फैक्टोरियल दिख रहा है, नीचे क्या हो गया जीरो फैक्टोरियल, ठीक है ना। जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू वन होती है, यहाँ पर आपको प्रूव करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। मैं यहाँ पर फैक्टोरियल की वैल्यू एक और कुछ बता देता हूँ जो एक्सेप्शन जैसा आपका दिखता है। जीरो फैक्टोरियल का मतलब वन होता है और बाकी एक फैक्टोरियल कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसका एक्सेप्शन वो भी नहीं है जीरो फैक्टोरियल, ठीक है ना, ठीक है। वन फैक्टोरियल की वैल्यू भी वन होगी, टू फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी टू इंटू वन यानी कि टू, थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी थ्री टू वन, ठीक है ना, यानी कि सिक्स होगी। ऐसे फैक्टोरियल की वैल्यू डिनोट की जाती है, तो इस बात को आप ध्यान देते रहना, ठीक है। ये हो गया हमारा फैक्टोरियल की वैल्यू, ठीक है ना। और कुछ बातें इसमें हम बता देते हैं। आज जो है थोड़ा सा बेसिकली आप लोग सीख लो कि फैक्टोरियल होता क्या है। तो इसमें मैं एक और बात बता रहा था कि जैसे एन में से सभी को लेकर के अगर हमें अरेंजमेंट करना हो तो इसका जो डायरेक्टली आंसर होता है एन फैक्टोरियल होता है। जैसे हमें दिया हुआ है कि E F G H I ये पांच लेटर है, इससे लेकर के मीनिंगफुल या मीनिंगलेस कितने अरेंजमेंट बनाए जा सकते हैं। तो मुझे दिख रहा है कि पाँच, पाँच में से पांचों को लेकर के हमें अरेंज करना हो तो फाइव पी फाइव बोलेंगे और इसका आंसर जो होता है पाँच फैक्टोरियल, और पाँच फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है, होती है वन ट्वेंटी, ठीक है ना। तो इसको ऐसे कर सकते हैं। आपको एक बात और ध्यान देना है कि आपको मैक्सिमम एट या नाइन फैक्टोरियल तक की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, या सेवन फैक्टोरियल तक, ठीक है ना, क्योंकि सेवन फैक्टोरियल तक की वैल्यू मैक्सिमम यूज होती है। तो इस चैप्टर को अगर आपको पढ़ना है, स्पीड बढ़ानी है, तो सेवन फैक्टोरियल कम से कम, देखो ज़्यादा जितना याद करोगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा, कम से कम सेवन फैक्टोरियल तक की वैल्यू आपको याद कर सकते हो, ठीक है। तो चलो आते हैं हम इसके क्वेश्चन पे, ठीक है। अ, इसमें जो क्वेश्चन होते हैं कैसे कैसे होते हैं आप सभी देख सकते हो। इसमें कह रहा है कि अरेंजमेंट ऑफ लेटर, एक सेकेंड रुक जाना।
ठीक है ना। अरेंजमेंट ऑफ लेटर जो होता है डिसिमिलर थिंग्स, मतलब जो अलग अलग चीज़ें हों। देखो यहाँ पर अगर हमें क्वेश्चन पूछता है कि कानपुर के जो अक्षर है उसको कितने तरह के तरह से अरेंज किया जा सकता है, ठीक है, तो इसका आंसर देखना, कानपुर में कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः लेटर हैं, ठीक है ना। कितने को लेकर के अरेंज करना है ऐसा कुछ बोला है, नहीं बोला है। कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं भाई, छः को छः फैक्टोरियल तरीके से, ठीक है। लखनऊ में टोटल कितने हैं, दो दो चार दो छः एक सात, सात है तो इसको सात फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकते हैं। छः फैक्टोरियल का मतलब होता है सात सौ बीस और सात फैक्टोरियल का मतलब कितना होता है भाई, ये पचास चालीस, ठीक है। सात फैक्टोरियल का मतलब ये होता है, ठीक है ना। तो इसको इस तरह से अरेंज किया किया जा सकता है, ठीक है। आगे की बात हम देखते हैं एक और, जब हमें कुछ कॉमन मिलने लगे तो उस टाइम क्या करते हैं, जैसे एप्पल को हम कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं सभी अक्षरों का यूज़ करके, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखेंगे एप्पल को कितने तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लेटर हैं तो पाँच फैक्टोरियल तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन नीचे हम डिवाइड उससे करेंगे जो रिपीट कर रहा है। रिपीट क्या कर रहा है, पी कितने बार, दो बार, ठीक है ना, तो दो फैक्टोरियल से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। ऊपर क्या लिखेंगे हम, टोटल, और नीचे क्या लिखेंगे हम, नीचे क्या लिखने वाले यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखने वाले जो रिपीट कर रहे हैं, ठीक है ना। इतनी सी बात इसमें ध्यान देनी है। जैसे हम कोकोनट का कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, कोकोनट में टोटल लेटर कितने हैं, दो दो चार दो छः एक सात, तो सात फैक्टोरियल टोटल हो गया, इसको अरेंज कर सकते थे। लेकिन रिपीट क्या कर गया, सी, सी रिपीट कर रहा है कितने बार, दो बार, तो दो फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिए। और कुछ रिपीट कर रहा है ओ, ओ कितने बार रिपीट कर रहा है, दो बार, तो फिर से दो फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिए। एक ही बार सी सी ओ ओ चार नहीं कर देना, ठीक है ना, दो फैक्टोरियल और दो फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे। अब देख लो अगर इसको सॉल्व करना हो तो सात फैक्टोरियल को हम लिखेंगे सात छः पाँच चार तीन दो एक, या एक ही बार सात फैक्टोरियल की वैल्यू आप लिख सकते थे, ठीक है ना, पचास चालीस। सात फैक्टोरियल की अगर वैल्यू आपको याद है तो लिख सकते हैं तो पचास चालीस। आप दो गुणे दो, दो फैक्टोरियल का मतलब होगा दो, फिर से दो फैक्टोरियल का मतलब होगा दो, तो आप चार से इसको आराम से डिवाइड कर सकते थे, ठीक है ना। इसको अगर आप दो से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस बीस, फिर दो से डिवाइड करोगे तो साढ़े बारह, बारह साठ आएगा, ठीक है ना, ठीक है ठीक है ठीक है, चार से डिवाइड करोगे तो यही आएगा, ठीक है ना, बारह साठ। तो ये इसका आंसर हुआ। इसको ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। ये आज हम थोड़े बेसिकली बातें बता दे रहे हैं आपको, ताकि आगे आने वाले क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम ना हो।
ठीक है ना। अ, उसके बाद अभी ये ऊपर वाले चीज़ को आप इग्नोर करते रहिएगा। मैं बोलूँ कि इलाहाबाद को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है, ठीक है ना। अभी फ़िलहाल प्रयागराज नाम हो गया है, लेकिन इलाहाबाद के लेटर को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है। A double L A H A B A D, कितने लोगों को स्पेलिंग भी नहीं याद होगी तो यहाँ पर देख लेना कि जो पहले इलाहाबाद था उसकी स्पेलिंग ये है, A double L A B H A B A D. इसको कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है विदाउट कंडीशन। यहाँ पर अभी कोई कंडीशन नहीं दिया है, ठीक है ना। ये वाले कंडीशन को अभी हम इग्नोर कर रहे हैं। कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है, तो पहले मैं पूछूं कि टोटल कितना कंडीशन बन रहा था, आ, कितने लेटर थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लेटर थे, तो नौ फैक्टोरियल तरीके से अरेंज किया जा सकता था।
रिपीट क्या कर रहा है, ए रिपीट कर रहा है। ए कितने बार रिपीट कर रहा है, चार बार, ठीक है ना, एक दो तीन चार, चार बार रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पर चार फैक्टोरियल हो गया, सिंपल सा। और क्या रिपीट कर रहा है, एल, एल कितने बार, दो बार। और अगर कुछ रिपीट करता तो उसका भी डिवाइड करते, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर सिंपली देख सकते हो नौ फैक्टोरियल का मतलब होगा नौ आठ सात छः, नौ आठ सात छः पाँच, और उसके बाद चार फैक्टोरियल पे रुक जाएंगे, ठीक है। नीचे भी चार फैक्टोरियल है और दो फैक्टोरियल है, तो चार फैक्टोरियल से ये चार फैक्टोरियल कट गया, इसीलिए रुके थे, और दो से ये कट जाएगा तीन बार में, ठीक है। अभी बाकी आप इसका सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर सकते हो, नौ सात तिरसठ, तिरसठ गुणे तीन करोगे, ठीक है ना, तो तीन सौ साठ और उनहत्तर होगा, तीन सौ उनहत्तर गुणे चालीस आएगा, ठीक है ना, three sixty nine into forty. अब ये तो कैलकुलेशन वाला पार्ट है, इसको आप ओरली आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो। बाकी अगर ऑप्शन में देखना हो तो नौ से डिविजिबल वाला आंसर होगा या एट से डिविजिबल वाला, वो अलग-अलग पार्ट होते हैं गेसिंग के, ठीक है ना। बाकी ये सॉल्व करने का तरीका इतना ही है केवल, ठीक है। जितने रिपीट करेंगे सबका अलग-अलग डिवाइड करेंगे, जैसे ए का अलग मैंने डिवाइड किया और एल का अलग डिवाइड किया, ये बात को केयर करते रहेंगे, ठीक है।
इसमें अगर बात करें कि ऑल वॉवेल्स कम्स टुगेदर, अगर इसका हम एग्जांपल लें, ठीक है ना, तो मान लो कि हमने एप्पल लिया, ठीक है, एप्पल लिखा, इसके अक्षरों को, इसके लेटर को कितने तरह से अरेंज किया जा सकता है। In how many way the letter of apple can be arrange, all the vowels always comes together, ठीक है ना, सभी वॉवेल्स, सभी स्वर एक साथ हैं। तो अगर ऐसा आपको दिख रहा हो, अगर अगर ऐसा क्वेश्चन करने के लिए बोल रहा हो तो कुछ नहीं करना है, वॉवेल को एक साथ देख लेना है। आप लिखना चाहो तो लिख लो, देखना चाहो तो देख लो, और इसको एक बॉक्स में बंद कर देंगे। बाकी क्या बच रहा है, पी पी एल, ठीक है ना, इतना आपको दिख रहा होगा।
ठीक है, तो अभी इसको आपको अरेंज करना है, तो आप इसको एक एलिमेंट समझेंगे। ये जो बॉक्स दिख रहा है इसको हम क्या करेंगे, एक एलिमेंट समझेंगे। ठीक है, तो अगर हमें यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट हम खोजें तो कितने हो रहे हैं, एक दो तीन चार, टोटल कितने एलिमेंट हैं, चार। तो चार एलिमेंट को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता था, चार फैक्टोरियल। चलो अगर हम यहाँ पर इसको आर कर लेते हैं, ठीक है ना, मान लो कि एप्पल नहीं है, A P R L E है, ठीक है ना, तो हमें लेटर दिखा एक दो तीन चार। हम मैंने क्यों किया ऐसा मैं ये अभी अभी बताऊंगा, ठीक है ना। तो ये चार दिख रहा है तो हमने इसको चार फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर लिया। लेकिन जो डब्बे में है ए और ई, तो ये जो ए और ई है इसको खुद में दो तरीके से अरेंज किया जा सकता है। कैसे, ए और ई, ई और ए, ठीक है ना। तो ये दो फैक्टोरियल तरीके से इसको अरेंज किया जा सकता है, हम ऐसा बोलेंगे, ठीक है। बॉक्स में दो एलिमेंट है तो उसको दो फैक्टोरियल तरीके से अरेंज किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर देंगे दो फैक्टोरियल का, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर होगा। उसके बाद देखना, अगर हम बोले कि L I O N lion को अगर हमें अरेंज करना है जबकि वॉवेल्स एक साथ हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ पर दिख रहा है आई और ओ एक साथ कर लेंगे और एल एन को अलग छोड़ देंगे। तो हमें एलिमेंट कितने दिख रहे हैं, एक दो तीन, तीन एलिमेंट को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, तीन फैक्टोरियल। लेकिन जो बॉक्स है आई और ओ वो खुद में दो फैक्टोरियल तरीके से अरेंज हो सकता है। तीन फैक्टोरियल का वैल्यू छः और दो फैक्टोरियल के वैल्यू दो, छः दूना बारह, ठीक है। तो यहाँ पर बारह तरीके आ रहे हैं। उसके बाद देखना, अगर हम बात करें एप्पल की, ठीक है ना, देखो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन है, डिफरेंट तरीके से इसको समझ लो। एप्पल में अगर वॉवल एक साथ आना है तो ए और ई एक साथ आएगा, डबल पी और ई। तो यहाँ पर बहुत सारे कंडीशन, बहुत सारे केसेस एक ही में मर्ज हो रहे हैं। क्या वॉवल एक साथ आना है, तो पहले हम देख रहे हैं कि कितने एलिमेंट बन रहे हैं, एक दो तीन चार। दो बार पी है तो उसे गिनेंगे, चार एलिमेंट बन रहे हैं, तो चार फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकते हैं। लेकिन जो बॉक्स है वो दो फैक्टोरियल तरीके से अरेंज किया जा सकता है, ए और ई वाला, ठीक है। पी पी रिपीट कर रहा है तो हमें दो फैक्टोरियल से डिवाइड भी करना होगा, ठीक है। तो जो ये जितने भी केसेस आपको पढ़ाया मैंने बताया वो सब यूज़ करने होंगे अगर आपको दिख रहे हैं क्वेश्चन में तो। फिर जो रिपीट कर रहा है वो डिवाइड में जाएगा, ठीक है। और जिसको एक साथ रखना है उसको एक बॉक्स में रख करके एक एलिमेंट समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये दिख रहा है कि ये कट जाएगा, तो आपका आंसर क्या आएगा, चार फैक्टोरियल मतलब चौबीस, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक और एग्जांपल लेकर के देख लेते हैं कि वॉवेल्स कम्स टुगेदर कैसे होता है। इलाहाबाद को ज़रा अरेंज करना, ठीक है ना। यहाँ पर मैं कैपिटल लेटर में लिख देता हूँ A W L H A B A D. कितने लोगों को इलाहाबाद की स्पेलिंग भी नहीं याद होगी, जो पहले इलाहाबाद था, अभी फ़िलहाल प्रयागराज हो गया है। तो मैंने इलाहाबाद का जानबूझ के इसकी एग्जांपल लिया क्योंकि इलाहाबाद से बहुत सारे आपको कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे, ठीक है ना। बस ध्यान से देखते रहना। मैं पूछ रहा हूँ कि इलाहाबाद को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है इसके लेटर को, जबकि वॉवेल्स क्या हैं, एक साथ हैं, ठीक है ना। तो वॉवेल्स को एक साथ लाना है हमें, ठीक है। तो ध्यान से देखते रहना, इसमें वॉवेल्स को एक साथ लाना है तो हम एक साथ लिख देंगे। कैसे? तो सबको एक साथ लिख देंगे तो वॉवेल कितने दिख रहे हैं, चार बार ए दिख रहा है, और कोई वॉवेल तो है नहीं, तो चारों को एक ही बॉक्स में लिख देंगे। क्या बच गया, L L H B D, ठीक है ना, L L H B D है, ये है क्या है, डी है लास्ट वाला। तो अभी कितने एलिमेंट दिख रहे हैं आपको, एक दो तीन चार पाँच छः, छः एलिमेंट है, तो छः फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकते हैं। बाकी रिपीट क्या कर रहा है, एल दो बार रिपीट कर रहा है तो दो से डिवाइड कर दिया। मैं बोलूँ कि ये बॉक्स को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, तो बॉक्स में एक ही एलिमेंट दिख रहा है ए ए ए ए, चाहे किधर भी घुमाओगे वो ए ए ही दिखेगा। एक तरीके से अरेंज कर सकते हैं, या तो अगर आपको लिखना ही होता फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, देखो चार एलिमेंट है तो चार फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकते हैं बॉक्स को, लेकिन रिपीट क्या कर रहा है, चारों, तो जितने रिपीट करेंगे उससे डिवाइड कर देंगे, तो ये क्या आया एक, तो छः फैक्टोरियल अपन दो फैक्टोरियल, छः फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी होती है सात सौ बीस, दो से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा तीन सौ साठ, ठीक है ना। तो ये रहा आपके इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। आप इसको आराम से यहाँ पर जितने भी कंडीशन बनते जा रहे हैं सारा लगाओगे। All the vowels are never comes together, never comes together में एक ही बात होती है कि मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ नेवर कम्स टुगेदर, मैं इसका पूरे अच्छे से लिख दे रहा हूँ फॉर्मूला क्या होगा, टोटल में से जो एक साथ आ रहे हैं, ठीक है ना, टोटल में से जो एक साथ आ रहे हैं उसको घटा देंगे। देखो दो ही कंडीशन बनता है, या तो वॉवेल एक साथ आएंगे या तो एक साथ नहीं आएंगे, और कुछ नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे कि जो टोटल होता है या तो साथ आते हैं या तो साथ नहीं आते हैं, उसी की जो होता है सम होता है। कहने का मतलब जो टोटल होता है वो एक साथ वाला होता है या तो एक साथ नहीं होता है, ठीक है, एक साथ नहीं आने वाले, ठीक है। अगर हमें इसकी वैल्यू चाहिए तो इस वाले टर्म को इधर भेजना पड़ेगा, तो टोटल में से एक साथ वाले घट जाएंगे, जो कि मैंने यहाँ पर आपको फॉर्मूले के तौर पर लिख दिया हुआ है, ठीक है ना। क्या करेंगे, नेवर कम्स टुगेदर की वैल्यू निकालनी है तो टोटल निकालेंगे और उसमें से माइनस करेंगे क्या, एक साथ आने वाले की, ठीक है। तो जैसे आप एग्जाम्पल देख लेना, यहाँ पर एक सबसे अच्छा एग्जांपल मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर आपको, Lucknow, L U C K N O W. इसके लेटर को कितने तरीके से अरेंज किया जा सकता है कि वॉवेल एक साथ ना आए। तो मैंने बोला कि पहले टोटल कितने अरेंजमेंट बन सकते हैं, दो दो चार दो छः एक सात, सात लेटर है तो टोटल कितना बन रहा है, सात फैक्टोरियल। एक साथ आने वाले कितने तरीके से बन रहा है, कम्स टुगेदर। मैं अलग-अलग लिख के आपको दिखा दे रहा हूँ, आप एक ही साथ लिख लेना एक ही लाइन में। भाई एक साथ लाना हो तो कैसे लिखेंगे, यू ओ एक बॉक्स में, बाकी एल सी के एन डब्ल्यू एक साथ में, तो एक दो तीन चार पाँच छः लेटर दिख रहा है, तो छः लेटर को छः फैक्टोरियल तरीके से अरेंज किया जा सकता है। और यू ओ जो बॉक्स है उसको भी दो फैक्टोरियल तरीके से अरेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो नेवर कम्स टुगेदर वाले का जो आंसर आएगा क्या आएगा, टोटल में से छः factorial into two factorial minus कर देंगे हम यहाँ पर, तो इसका आंसर ये आने वाला है, ठीक है। एक और एग्जांपल लेकर देख लेते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, ठीक है ना। A double L A B H B A double L A H A B A D, ठीक है ना। अच्छा, पिछले वाले में मैंने स्पेलिंग गलत लिख दिया तो कोई बात नहीं, A double L A H A Allahabad, ठीक है ना। वहाँ पर मैंने क्या लिखा था, ए को यहाँ से छोड़ दिया था, ठीक है ना, वहाँ पे गलती हो गई थी, तो चलो उससे नहीं मतलब है, हमें हो सके तो, ठीक है ना, जैसे हमें कानपुर की स्पेलिंग ये भी दे सकता है, ठीक है ना। तो हमें एग्ज़ाम में हमें ये नहीं रटना है कि कानपुर की spelling K A N P U R होता है तो हमने यही इसी पे लगाना है, नहीं, वो कुछ भी नाम बदल के दे सकता है, क्योंकि आप दे सकते हो, देखते हो कि जी एच आई को अरेंज करो, ऐसे भी क्वेश्चन दे देता है, ठीक है ना। तो कुछ भी क्वेश्चन दे सकता है, तो हमें स्पेलिंग पे नहीं जाना है, हमें जो लिखा है उस पे जाएंगे, ठीक है। इलाहाबाद, इलाहाबाद के वॉवेल्स को कित-, इलाहाबाद के लेटर को कितने तरीके से अरेंज किया जाए कि इसके जो, इसके जो वॉवेल्स है वो एक साथ नहीं आए, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, टोटल अरेंजमेंट देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल अरेंजमेंट कितने बन रहे हैं, नौ लेटर हैं, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। टोटल कितने बन रहे हैं, नौ फैक्टोरियल तरीके से, लेकिन रिपीट क्या हो रहा है भाई, टोटल बनाना है विदाउट कंडीशन, अभी इसको हम बोले रहेंगे, ठीक है ना। तो टोटल हमें बनाना है तो नौ लेटर है तो नौ फैक्टोरियल, रिपीट क्या कर रहा है, ए कितने बार, चार बार, ठीक है, एल कितने बार, दो बार, तो ये आया टोटल की वैल्यू, ठीक है। उसके बाद कम्स टुगेदर वाले का हम देख लेते हैं। कम्स टुगेदर वाले के लिए हमें ए-, एक बात तो देखनी पड़ेगी क्या, कि वॉवेल्स को एक साथ लिखना पड़ेगा। तो कैसे लिखेंगे मेरे भाई, देख लो, ए ए ए ए, ठीक है ना, वॉवेल यही है कि और कुछ है, और कुछ नहीं है। L L H B D, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन चार पाँच छः, ठीक है ना, छः बन रहा है। तो कम्स टुगेदर वाला कैसे बनेगा, मैं एक ही बार कम्स टुगेदर इस शॉर्ट में लिख रहा हूँ। तो इसका कै, कैसे बनेगा देख लो। कम्स टुगेदर वाले का कितने एलिमेंट है, सात एलिमेंट, ठीक है ना, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सात फैक्टोरियल तरीके से। रिपीट क्या कर रहा है, एल दो बार लिख लिया। ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स कितने तरीके से अरेंज हो सकता है, एक या तो ऐसे बोल सकते थे कि चार लेटर है चार फैक्टोरियल तरीके से, और चारों जितने रिपीट कर रहे हैं उससे डिवाइड, तो भी एक आएगा। तो नेवर कम्स टुगेदर की वैल्यू क्या आएगी, इसमें से टोटल में से जो कम्स टुगेदर है उसको हम माइनस कर लेंगे, ठीक है। तो ये एकदम आराम से आ जाएगा। आप टोटल वाले को एक्सपेंड करके वैल्यू निकालिएगा, कम्स टुगेदर वाले को एक्सपेंड करके वैल्यू निकालिएगा, उसके बाद माइनस कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये all vowels never comes together वाला हो गया, ठीक है। एक और इसमें और आता है लास्ट, क्या आता है, वॉवेल्स ऑक्यूपाई इवन प्लेस या ऑड प्लेस। तो इवन ऑड कुछ नहीं होता है, आप सिंपली देख लो इसमें कि जैसे ये मशीन है, दो दो चार दो छः एक सात लेटर है, तो सात लेटर है तो हम यहाँ पर कैसे लिखेंगे, ठीक है ना, सात प्लेस बनाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां। भाई वॉवेल्स को हमें कितने प्लेस पे रखना है, इवन। इवन हमें यहाँ पर कितना दिख रहा है, एक दो तीन, ठीक है ना। और हमारे पास वॉवेल कितने हैं, एक दो और तीन, ठीक है ना। यहाँ तक इतनी बात क्लियर होगी। तो एक बात और बताना कि ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ऐसे देखना, वॉवेल्स को हमें तीन प्लेस है, तीन को बैठाना है तो कितने तरीके से बैठा सकते हैं, तीन फैक्टोरियल तरीके से, ठीक है ना। वॉवेल्स को बैठा दिए। अब क्या बच गया हमारे पास, हमारे पास क्या बच गया, एम सी एच और एन, कितने हैं, चार लेटर हैं। और हमारे पास प्लेस कितने हैं, ऑड वाले बचे हुए हैं, एक तीन पाँच और सात, ठीक है ना। तो चार को चार जगह पे बैठाना है तो कितने तरीके से बैठेंगे, चार फैक्टोरियल तरीके से। तो तीन फैक्टोरियल के वैल्यू छः होती है और चार फैक्टोरियल के वैल्यू चौबीस होती है। तो टोटल कितना अरेंजमेंट आ रहा है, एक सौ चौवालीस, ठीक है ना। हम मोर डी जैसे इसको मैंने मशीन को बैठाया वैसे ही डिटेल वाले को भी बैठा सकते थे। डिटेल वाले में कितने लेटर हैं, छः लेटर है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है ना। छः प्लेसेस हैं हमारे पास डिटेल में। वॉवेल कितने, तीन, कॉन्सोनेंट कितने, तीन, ठीक है ना। तो हम इसको आराम से बैठा सकते हैं और हमारे पास जगह भी तीन है। तो ई ए आई को ई को बैठने के लिए कितने जगह है मेरे भाई? एक, दो, तीन, ठीक है ना, तीन जगह पे ये बैठ सकता है। मान लो किसी एक जगह पे जाकर के बैठ गए, यहाँ पर जाकर के बैठ गया। अभी ए को बैठने के लिए कितने जगह है? चार और छः, यानी कि कुल कितने प्लेसेस हैं? दो प्लेसेस हैं। मान लो कि ए जो है वो यहाँ पर जा कर के बैठ गया। अब किसने आई के लिए बचे एक, यानी कि तीन दूना के छः तरीके से ये बैठ सकता है। अब बच गया हमारे पास D T I. D T I को बैठने के लिए ऑड प्लेसेस कौन कौन से हैं? एक सेकेंड, मैंने उल्टा काट दिया, मैंने उल्टा काट दिया। यहाँ पर हमें काटना चाहिए था चार को, ठीक है। हमारे पास ऑड प्लेसेस कितने हैं? एक, तीन और पाँच। तीन पे तीन को बैठाना है तो तीन फैक्टोरियल तरीके से बैठा सकते हैं, फिर भी छः, तो छः गुणे छः कुल कितना हो गया? छत्तीस, ठीक है ना। यहाँ पर इतने तरीके से हो गए। एक दूसरा क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि वॉवेल ऑक्यूपाई ऑड प्लेस, ठीक है ना। अगर ऑड प्लेस पे बैठाना है तो मशीन को कैसे बैठाएंगे देख लेना। मशीन को कितने टोटल लेटर है? दो, दो चार, दो छः, एक सात, ठीक है ना, देखते रहना। और हमारे पास ए आई और ई है। मशीन में अगर हम मशीन की बात करें तो हमारे पास कितने लेटर प्लेस है? सात। कौन कौन से? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ध्यान से देखते रहना, एकदम बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। सात प्लेसेस है, ठीक है मेरे भाई साहब। सात प्लेसेस में हमें वॉवेल को कहाँ बैठाना है? ऑड पे। ऑड पे कहाँ कहाँ पे है? ये एक, तीन, पाँच, सात। हमारे पास लेटर तीन है और जगह कितनी है? चार। मैं बोला कि जब ए बैठने जाएगा तो उसके, उसके पास ऑप्शन कितने होंगे बैठने के लिए? चार। ए एक जगह बैठ गया, किस जगह बैठा होगे? पहले पर, तीसरे पर, पांचवें पर, सातवें पर, कहीं भी एक जगह बैठा लो वो भर जाएगा। जब आई बैठने जाएगा तो उसके पास तीन जगह बचेंगे, कौन कौन सा? तीन नंबर, पांच नंबर और सात नंबर, ठीक है ना। तो आई को बैठने के लिए कितने जगह है मेरे भाई? तीन। तो मान लो आई किसी पे बैठ गया, इस पर बैठ गया, फिर ई बच गया। ई को कितने पास ऑप्शन है? पांच पे बैठ सकता है या तो सात नंबर पे बैठ सकता है, ठीक है ना। तो ई को बैठने के लिए कितने ऑप्शन है? दो, ठीक है। तो ये टोटल अरेंजमेंट कितने हो गए? चार तीन बारह दूना के चौबीस। किसका? वॉवेल मैंने बैठाया हुआ है। अभी हमारे पास क्या बचा हुआ है? एम सी एच एन, ठीक है ना। चार लेटर बचे हुए हैं और हमारे पास चार जगह भी है। मान लो जो ई है ना वो पांचवें नंबर पे जाके बैठा है, तो अभी हमारे पास जगह खाली कितने हैं? दो नंबर का, चार नंबर का और सा-, छः नंबर का और सात नंबर भी अभी खाली है। सात नंबर पे कोई बैठा नहीं है। वो ठीक था कि वॉवेल के लिए वो एलिजिबल था, लेकिन बैठा नहीं है। वॉवेल तो कहीं तीन ही जगह बैठेगा। तो अभी हमारे पास जगह कितनी खाली है? चार, और लेटर कितने? चार। तो चार फैक्टोरियल तरीके से इसको बैठाया जा सकता है। चार फैक्टोरियल का मतलब कितना होता है? चौबीस।
ठीक है ना। तो हमारे पास जो टोटल अरेंजमेंट होंगे वो चौबीस गुणे चौबीस के होंगे, ठीक है, ठीक है ना। इतने ये बात समझ में आ रही है। टोटल जो अरेंजमेंट होंगे वो चौबीस गुणे चौबीस के होंगे, यानी कि पाँच सौ छिहत्तर तरीके से इसको बैठाया जा सकता है। सेशन को हम यहीं पे समाप्त कर देते हैं और बाकी आगे आने वाली वाले वीडियो में हम देखेंगे कि नंबर का जो अरेंजमेंट होता है वो कैसे कैसे तरीके से हो सकता है, ठीक है ना। तो नंबर का अरेंजमेंट भी अरेंजमेंट भी हम सीखेंगे, ठीक है। उसमें जैसे फोर से डिविजिबल हो, टू से डिविजिबल हो, वगैरह वगैरह बहुत सारे तरीके से उसमें क्वेश्चन बनते हैं, तो उसको भी हम देखेंगे, ठीक है। चलो।